खगड़िया में बनने वाले पुल गिरने के बाद उस पर सियासत शुरू हो गई है। हमारे साथ नीरज कुमार बबलू हैं, पूर्व मंत्री हैं। मंत्री जी, पूर्व मंत्री नीरज जी, लगातार मंत्री जी का जो जवाब आ रहा है, क्या आप लोग संतुष्ट हैं उनके जवाब से?
देखिए, ये बिहार में बड़ा स्कैम सामने आया है, ये बड़ा लूट हुआ है और ये अधिकारी, नेता और ठेकेदार, ये तीनों के मिली भगत से बड़ी लूट हुई है। ये बड़ा घपला है जो कंपनी सामने आई है, सिंगला कंपनी, ये 2005 से लूटने का काम कर रही है। उस समय भी कई पुल बने थे, उसमें भी हम, मुझे लगता है कि कोसी कमिश्नरी में पुल बना है, वो पुल भी धंसा हुआ है। इसके अलावे जो भी काम उसका हो रहा है, सभी कामों के जांच की आवश्यकता है और ये सबसे पहले जांच होनी चाहिए कि सिंगला कंपनी का किन किन अधिकारियों से, किन किन नेताओं से संपर्क है, ये कनेक्शन जांचने की आवश्यकता है। और इस घटना का CBI जांच होगा तभी स्पष्ट हो पाएगा कि ये कंपनी कितनी लूटी है, कब से लूट रही है। नहीं तो बिहार के अधिकारी जांच करेंगे, फिर लीपापोती करेंगे और कुछ नहीं निकलेगा। जो जनता की गाढ़ी कमाई का पैसा ठेकेदार को दिया गया है और ठेकेदार के माध्यम से लिया गया है, ये पूरा का पूरा बाहर निकलना चाहिए। और जो कंपनी को काम मिला, या तो पूरा पैसा रिकवरी करे या उतने ही टेंडर में नया पुल निर्माण करे, और जो अधिकारी दोषी हैं उन पर कार्रवाई हो, CBI जांच हो। CBI जांच के बगैर कोई जांच से क्लियर नहीं हो पाएगा।
ये जेडीयू के विधायक हैं संजू सिंह, उन्होंने डिमांड किया है कि हाई कोर्ट के सिटिंग जज से इसकी जांच कराए। प्रत्यय अमृत जो विभाग के अपर मुख्य सचिव हैं, उनको हमने कई बार जानकारी दी थी, मुलाकात की थी, पूरी बात बताई थी। सदन में भी आप जब थे तो उसमें मामला ये उठा था। तो लगता नहीं है कि अधिकारी की मनमानी के कारण इस तरह के हादसे हुए हैं?
देखिए, सदन में मामला उठा था और उस समय तेजस्वी जी ने क्लीन चिट दिया था कि ये पुल बढ़िया बन रहा है, बेहतर बन रहा है। तो क्लीन चिट कहाँ चला गया? उनके देखरेख में पुल बन रहा है, जवाबदेही उनकी है और जवाबदेही उनको लेना चाहिए इस पुल पर और कार्रवाई करनी चाहिए। सही डिमांड है कि हाईकोर्ट के सिटिंग जज से हो, हम तो कह रहे हैं कि CBI से जांच हो, CBI जांच करेगी तभी दूध का दूध पानी का पानी निकल पाएगा।
अच्छा, एक और सवाल है कि जीतन राम मांझी जी जो हैं वो लगातार कह रहे हैं कि नीतीश कुमार हमारी पार्टी को ख़त्म करना चाहते हैं, लगातार दबाव डाल रहे हैं, कई बार उन्होंने मर्जिंग करने की बात कही थी। लगता है कि मांझी जी जो है अपने को असहज महसूस कर रहे हैं एनडीए में, यूपीए में।
देखिए, बिल्कुल सही मांझी जी कह रहे हैं। और मांझी जी पुराने पॉलिटिशियन हैं। मांझी जी बहुत शुरू से 2005 से नीतीश कुमार जी को देख रहे हैं कि नीतीश कुमार जी क्या-क्या षड्यंत्र करते रहते हैं, तो सारा षड्यंत्र उनका सामने आ गया है, हर चीज़ वो समझ रहे हैं, इसलिए वो इस बार सही बोल रहे हैं कि उनके साथ नाइंसाफ़ी हो रही है, उन पर कहीं न कहीं प्रेशर बनाया जा रहा है, उनको प्रलोभन दिया जा रहा है। और मुझे लगता है कि मांझी जी आने वाले समय में सही डिसीजन लेंगे।
तो आप लोग स्वागत करेंगे अगर मांझी जी एनडीए में आते?
ये ये तो बात की बात है, ये तो हमारे नेता जैसा करेंगे वो तो हमारे सीनियर नेता से बात करनी होगी, लेकिन मांझी जी मुझे लगता है कि स्वतंत्र डिसीजन लेंगे।
बिल्कुल, नीरज कुमार बबलू हैं जो पूर्व मंत्री हैं, इन्होंने साफ तौर पे कहा कि जो पुल का मामला है उस मामले पर CBI जांच हो या हाई कोर्ट के सिटिंग जस्टिस सिटिंग जस्टिस की जांच कराई जाए, तभी दूध का दूध और पानी का पानी हो पाएगा। कैमरामैन सुनील के साथ अनिश कुमार, kashish news, पटना।